हुआ फिल्म कठोर एक ऐसे फादर डॉटर के रिलेशन्शिप की कहानी है जो किसी एक हादसे के शिकार की वजह से एक परिवार में एक ट्राजडी हो जाती है और फिर उस ट्राजडी को फादर किस तरह से लेता है और कैसे अपने मन को कठोर करके एक रिवेंच का काम पूरा कर लेता है चार लाइन की ये एक छोटी सी कहानी है लेकिन इसे लिखा बहुत अच्छा है राइटर डिरेक्टर करन कश्यप ने और सबसे बड़ी बात इसमें जो किरदार मैंने प्ले किया है फादर का उसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इमानदारी से जेल कर्मी है एक कॉंस्टेबल की नौकरी कर रहा है और उसे अपनी ड्यूटी निभाते हुए एक अच्छा जीवन जी रहा है अच्छा पारिवारिक जीवन जी रहा है बच्चे पाल रहा है घर चला रहा है बेटी की शादी करने जा रहा है कहानी की शुरुवात में हम देखते हैं कि फादर अपने बेटी की शादी की तैयारी में बहुत कुछ कर रहा है और परिवार में खुशिया है लेकिन एक हादसा होता है जिसमें मेले में क्या कहा है नकसली अटैक होता है और बच्ची उसमें मारी जाती है बच्ची को किसी का निकल रहे हैं पितावी बेमन से जिन्दगी जी रहा है कहानी आगे बढ़ती है और ये जो जेल का अर्दिल जेल का कॉंस्टेबल है इसे उसी किलर को खाना खिलाना पड़ता है जिन्दगी की ट्राजडी देखिए उसने उस व्यक्ति का चेहरा देखा था जब उसने गोली चलाई थी अब उसको अपनी ड्यूटी निभाते हुए उसी किलर को उस जेल में जो एड्मिट हुआ है उसे अपने हातों से भोजन देना पड़ता है ये बरदास्त बाहर की सकता और वो अपनी मदद खुद करता है अपने आपको कठोर बनाता है अपने मन को कठोर बनाता है और अपनी बेटी की मौत का बदला लेता है एक आम आदमी के बदले की कहानी है ये और वो कैसे बदला लेता है यही इस फिल्म की फिल्म का सेकेंड हाफ है ये इस तरह की फिल्मद्य तो बाट तक तट अगे ये फिल्मस जो है फिल्म एन आट बश्य वाद टीजा करें। प्रोडेट्स वेड़ी प्रशिक जिड़ोंगे जिडि़ जिड़ जिड़ जिर गलुटिय। 잠 में धर्फ जिय। all artists have done their work very sincerely and what we need is support of the public relation department and the distributors that they take this film on its merit and create an opportunity that the whole nation sees it if more and more people watch it I'm sure they are going to like it see as you also have said it it's very difficult for such films to reach the whole masses but let's hope for the best let's pray that something good happens and by initial buzz by initial we are getting films like we are getting shows from PVR and there are very few shows initially let's hope that those few shows create an awareness that more and more people watch it I'm sorry I'm sorry I'm sorry I'm sorry yeah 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 how challenging सभी का सपोर्ट रहा सबसे बाद तो रभी जी ने कहीं रोका नहीं किसी चीज में टोका नहीं जहां जो लगना था वो तो लगा है फिल्म में कहीं रिसोर्सेस की एसेच कमी नहीं है थोड़ा बहुत ज़रूर कटनाईया हुई है चीजों को लेकर शेडियूल वरकिंग आर् अच्छा कंटेंट एक अच्छी कहानी लेकर हमारे लोगों को पसंद आएगी और इस तरह की फिल्म है यह कहीं थोड़ा बहुत कुछ कह सकते हैं कि मिलता है लेकिन यह एक्शली बाप-बेटी का रिलेशन तो है लेकिन यह कहानी है वो उस बंदे की जिसको अपने ही बेट के खाय मदटी को खाना खिलाना यहां मुश्किल किसी के लिए अपने बेटी के कातिल को खिलाना तो वह एक जो अंदर की व्यता है वो कहानी है तो पहीं नहीं बहुत अलग है दि आख बैम हमारा कोई हो बड़ी यह सटार but ऑप मकाबला तो नहीं हमारी कहानी और सबर्सक् जुड़ा हो आज इस तरफ हो बाकी समय उसी तरफ रहता हूं तो जैसा आपने बोला कि संजदत की भूमी और तो इस फिल्म की जो थीम हो उससे काफी अलग हटके हैं चूंकि एक इस फिल्म का जो सबसे अच्छा जो थीम है कि एक जबुद कर लो liberal बच्छी की हँत्या जो है नकसली के दौरola की जाती है बात में जब नकसली पकड़ा जाता है उसे जेल भेजा जाता है को रखने की खाने उसी सारी जवाबदारी उसी जेल के प्रहरी को दी जाती है जिसकी बेटी को हत्यखधाला कि में है और फिल्म का लाद सिन जो है इसी कस्म कस्म में राता है कि अगर कानून जाएंगे केस चलेगा तो इसको प्रणिस नहीं करवाएंगे तो फिल्म अच्छी एक अच्छा है और ऐसा मानना है कि लोगों को और आम लोगों को बसंद आएगी और चाहूंगा कि लोग घरों से निकले काफी दिनों बाद एक ऐसी फिल्म आ रही है जिसकी एक कहानी है जो पूरी की पूरी एक बेस प्यार होता है की अधिविजीनें जे Kevin विशुष दिन है या वह सारी फिमें आइषी आहीं जैसे फोकरे कठोर जो सब दाया है एक बहुत soft-hearted आदमी अपनी ग्लानिवस और जो situations रहती है उसके हिसाब से जब वो change होता है अपने अंदर तो बहुत ज्यादा कठोर तो लाता है अपने अंदर हो बहुत ही soft-hearted आदमी रहता है अब जो कभी non-vegetarian नहीं है अचानक से ओ फिर non-vegetarian होता है अपने आपको कभी स्ट्रॉंग करता है तो यह सब तो वहां से आया कठोर जिए इस फिल्म में आपका किरदर किस तरह है अब आप फिल्म देखिए किस तरह का म्यूजिक होता है जैसा पिक्चर का नाम है कठोर लेकिन म्यूजिक जो है म्यूजिक पोशन उतने ही एकदम हार्ट टचिंग है जिसमें कि मैंने कि लोरी गाई है जो इतिंक सब को पसंदाएगा और प्रमोद जिसने गाया सुना अंगन को प्रमोद ने काया है मतलब म्यूजिक इस मतलब हार्ट टचिंग और वेरी सॉप और बहुत मिनिंग्फुल मिजिक और विश्रुदी आगया आपको बताएगा है विश्रु जी मूजिक गाया है तो इसने बहुत अच्छा मेनत किया और मिशार गाने है इन्होंने गाया सुना सुना और एक टाइटल है कठोर वो गाया राजासना और एक गाना गाया रिखा राओ नहीं जो आइटम नमदा तो यह चार गाने है तो क्या ब्रीफ दिया गया था डिर्क्टर साहब करन जी के लिए मैं ये कउंगा कि तैसे डिरेक्टर है जो उनको को जो चाहिए वो जब तक उनको नहीं मिलेगा वो मानेंगे नहीं और वही हुआ उनको जो चाहिए था जैसे सिट्विशन उन्हें बताई थी बाप बेटी के ओपर वो गाना सुनके मनुद भाई ने भी बोला था कि यार मेरे को लग रहा स्क्रिप्ट ऐसी होगी तो इसने उनके यह बोला कि इसक्रिप्ट ऐसी होगी मतलब स्क्रिप्ट बिलकुल चिपके हुए गाने जो श्रिप्ट के कि रिक्वाइरमेंट है जो जब दोर एक यह अन्यन क्यों सुना सुना घर का अंगन सुना मन का कोना स्याहरात के सना आटे में चुपके चुपके रोख रोना, चुपके, चुपके, रोना, संगीत की कोई भी लैंग्वज नहीं होती, कोई बात चीत नहीं होती है, बस संगीत कैसा भी हो, एक फीलिंग्स होती है, अहसास होता है, और सब एसास कर सकते हैं, और बहुत अच्छा काम किया है विश्णु भाईया ने, और मैंने अच् सब आप सब क्यों पर है थैंक्यू सो मुच थैंक्यू थैंक्यू